नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUNBIK Classes में। हम लोग प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ एलपी टेक्नीशियन के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर पंद्रह देखेंगे। इसमें पचहत्तर प्रश्न दिया हुआ है, सारे प्रश्नों को फुल डिटेल सॉल्यूशन किया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि पेनी का घर पश्चिम मुखी है, उसके घर में प्रवेश करने पर आप किचन को दाहिने तरफ पाएंगे। प्रवेश द्वार के संदर्भ में किचन किस दिशा में स्थित है? तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इधर जो है वो क्या है, पश्चिम होता है, इधर दक्षिण होता है और इधर उत्तर होता है और ये इस साइड पूर्व होता है। अब पेनी के घर जो है पश्चिम मुखी है, अगर ये घर है तो इधर से प्रवेश द्वार है, किधर से, इधर से प्रवेश द्वार है। और उसके बाद प्रवेश करते ही किचन दाहिने तरफ आता है, यानी किचन जो है इस साइड आएगा, किचन है इस साइड दाहिने तरफ आएगा। तो प्रवेश द्वार के संदर्भ में किचन किस दिशा में है, तो वो है दक्षिण दिशा में। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विकल्पों में से निष्कर्षों का चयन करें जो दिए गए कथन का तार्किक रूप से अनुसरण करता है। कथन है, जीवन में सफल होने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। इसका सही आंसर हो जाएगा बी, कड़ी मेहनत के बिना कोई भी जीवन में सफल नहीं हो सकता है। ये इसका तार्किक जो है अनुसरण करता है। आंसर हो जाएगा, विवाह के समय एक पति और उसके पत्नी की औसत आयु 25 वर्ष थी। एक पति और उसकी पत्नी की औसत आयु 25 वर्ष थी। सात वर्ष बाद उनका दो वर्ष का एक बच्चा है। वर्तमान समय में परिवार की औसत आयु कितनी है? अब विवाह के समय दोनों की कुल आयु कितना हो गया, तो दो गुना पच्चीस कर देंगे क्योंकि औसत पच्चीस है, तो हो जाएगा पचास वर्ष हो जाएगा। अब वर्तमान में परिवार की कुल आयु कितना हुआ, पचास तो हुआ, और दोनों का सात साल, सात सात साल हुआ और प्लस दो साल का बच्चा है, तो ये हमारे पास कितना हो गया, छियासठ वर्ष हो गया टोटल। अब कह रहा है कि अभी वर्तमान में औसत आयु क्या है, तो औसत आयु हो जाएगा, अब तीन लोग घर में हो गए, पति पत्नी और एक बच्चा, तो छियासठ बटा तीन हो जाएगा। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा बाईस वर्ष। सही आंसर हो जाएगा वो है ए। नेक्स्ट है, पिता माता और पुत्री के वेतन का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है। यदि इसमें क्रमशः पंद्रह परसेंट, दस परसेंट और बीस परसेंट की वृद्धि होती है तो उनके वेतन का अनुपात क्या हो जाएगा? अब कह रहा है वेतन कितने अनुपात में है, दो अनुपात तीन अनुपात पाँच है। अब पंद्रह परसेंट हो गया, लेकिन दो का एक सौ पंद्रह परसेंट हो गया वृद्धि, और ये तीन का कितना हो गया, तो दस परसेंट, तीन गुना एक सौ दस परसेंट हो गया। और अगर हम पाँच के देखते हैं तो कितना, एक सौ बीस परसेंट हो गया है। हो जाएगा कितना, तेईस, तैंतीस और ये साठ हो जाएगा। तो अभीष्ट जो अनुपात है वो तेईस अनुपात तैंतीस अनुपात साठ। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि धूप के दौरान बादल सफ़ेद दिखाई देते हैं क्योंकि बादलों में मौजूद कण सूर्य से आने वाले श्वेत प्रकाश में मौजूद विभिन्न रंगों की तरंग दैर्ध्य की तुलना में खाली स्थान होते हैं और श्वेत प्रकाश के सभी रंग खाली स्थान मात्रा में प्रकीर्णित होते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ए, बड़े और एक में होगा लगभग समान मात्रा में प्रकीर्णित होते हैं। धूप के दौरान बादल सफ़ेद दिखाई देते हैं क्योंकि बादलों में मौजूद कण सूर्य से आने वाले श्वेत प्रकाश में मौजूद विभिन्न कणों की तरंगदैर्ध्य की तुलना में बड़े होते हैं और श्वेत प्रकाश के सभी रंग जो होते हैं वो लगभग समान मात्रा में प्रकीर्णित होते हैं। प्रकाश का प्रकीर्णन तरंगदैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी जिस रंग का तरंगदैर्ध्य जितना कम होता है उसका प्रकीर्णन उतना ही अधिक होता है। बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सर्वाधिक तथा लाल रंग का सबसे कम होता है। अगला प्रश्न है कि सरल रेखीय मार्ग पर चलते हुए एक ट्रक की चाल एक मिनट के समय अंतराल में समान रूप से बढ़ते हुए 30 मीटर पर सेकंड से 60 मीटर पर सेकंड हो जाती है, तो ट्रक में उत्पन्न त्वरण क्या होगा? तो त्वरण बराबर जो होता है, त्वरण बराबर होता है वेग में परिवर्तन, वेग में परिवर्तन वटा क्या हो जाता है, समय हो जाता है। यानी ए बराबर होता है v माइनस यू बटा टी। भी दिया हुआ है साठ माइनस तीस और बटा टी कितना होता है, साठ सेकेंड में होता है, यानी एक मिनट में होता है। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा तीस बटा साठ यानी zero point five metre per second square. Answer जो हमारे पास हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा सी। अगला है स्तंभों का मिलान करें। आइए स्तंभ एक तरफ खनिज है, एक तरफ भंडारण क्षेत्र है। बॉक्साइड भंडारण क्षेत्र कहाँ है, तो वो है लोहरदगा। अभ्रक की बात करते हैं तो भीलवाड़ा, कोयला सबसे झरिया में और तांबा झुंझुनू में। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी। बॉक्साइड एल्युमिनियम का अयस्क है और बॉक्साइड का भारत में सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो उड़ीसा है और अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो आंध्र प्रदेश है। कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य छत्तीसगढ़ है और तांबा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो है मध्य प्रदेश। अगले प्रश्न पे चलते हैं, उस विकल्प का चयन करें जिसका तीसरे शब्द से वही संबंध है जो दूसरे शब्द का पहले शब्द से है। हरित क्रांति कृषि के क्षेत्र में आया है, तो श्वेत क्रांति की बात करते हैं तो वो आएगा दूध के क्षेत्र में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। कथन एवं पूर्वानुमान का प्रश्न है। कथन है रोते हुए बच्चे माता पिता का ध्यान अधिक आकर्षित कर पाते हैं। पूर्वानुमान, वे ठीक से संवाद करने में असमर्थ हैं। दूसरा, माता पिता अपने काम में उलझ गए हैं और बच्चों को खुद से खेलने के लिए छोड़ देते हैं। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सर, तो वो होगा डी, दोनों निहित है। कथन के अनुसार बच्चे ठीक से संवाद करने में असमर्थ होते हैं एवं माता पिता काम में उलझकर बच्चों को खेलने के लिए छोड़ देते हैं, इसके कारण ध्यान आकर्षित करने के लिए बच्चे रोते हैं। आंसर हो जाएगा डी।
नेक्स्ट है संख्याएं जो इस तरह का दिया हुआ है उसमें सबसे बड़ी संख्या कौन है। तो पहले इसे आसान करते हैं। तो रूट दो को हम लिख सकते हैं छः के रूट में और उसके दो के पावर तीन बराबर कितना इसे लिख सकते हैं, छः रूट आठ लिख सकते हैं। रूट तीन के अंदर क्या है, नौ है, तो इसे क्या करते हैं, छः लिख देते हैं। सभी को जो हमारे है ये बराबर करते हैं, ये यहाँ पे छः भी लाते हैं, यहाँ भी छः करते हैं, ये कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। रूट के अंदर क्या है उसे छोड़ देते हैं, उससे पहले वो कितने के रूट होगा वो लाना है। तीसरा में क्या है, चार रूट सोलह, इसे ला सकते हैं कितना है, तो ये हो जाएगा दो, तो रूट चार या हो जाएगा छः रूट चौंसठ। छः रूट चौंसठ को भी हम चार रूट सोलह के बराबर लिख सकते हैं। पाँच रूट बत्तीस इसे तोड़ के लिखेंगे, ये दो हो जाएगा जब इसके पूरा तो करेगा तो इसे भी लिख सकते हैं कितना, छः रूट चौंसठ। तो सबसे बड़ी रूट जो कौन है, अब देखना है कि रूट के अंदर जो सबसे बड़ी संख्या है वही सबसे बड़ी है। तो रूट के अंदर सबसे बड़ी कौन है, तो इक्यासी है, तो ये हो जाएगा छः रूट इक्यासी। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो कौन हो जाएगा, तो तीन रूट नाइन आंसर होगा बी। नेक्स्ट है, एक दुकानदार एक मशीन को दस परसेंट की छूट पर बेचता है, लेकिन मशीन का अंकित मूल्य क्रय मूल्य से दस परसेंट अधिक रखता है। उस वस्तु पर दुकानदार की हुई प्रतिशत हानि ज्ञात कीजिए। माना कि मशीन का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, सौ रुपया हो जाएगा, और मशीन का अंकित मूल्य सौ गुना एक सौ दस बटा सौ बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ दस। और मशीन का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, एक सौ दस गुना नब्बे बटा सौ यानी निन्यानवे रुपया। तो वस्तु के द्वारा जो लाभ होगा वो कितने परसेंट का होगा, तो लाभ परसेंट जो होगा वो एक परसेंट का होगा। तो आंसर हो जाएगा हमारे पास वो हो जाएगा ए। अगला है, एक समान वृत्तीय गति से चल रहे किसी पिंड का किसी भी क्षण इसके वेग सदिश एवं त्वरण सदिश होते हैं। सही आंसर हो जाएगा सी, एक दूसरे के लंबता होते हैं। वेग वृत्तीय पथ के जे आर टेंजेंट के साथ होता है तथा त्वरण सदिश त्रिज्या के साथ होता है। आंसर हो जाएगा एक दूसरे के लंबता होते हैं। एक समान वृत्तीय गति से चल रहे किसी पिंड का किसी भी क्षण इसके वेग के सदिश एवं त्वरण सदिश लंबता होते हैं। अगला प्रश्न है कि किसी चालक के प्रतिरोध पर उसकी या उसके खाली स्थान का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, और इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए, आकृति का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। किसी चालक का प्रतिरोध जो होता है वो किस पे, तापमान पर निर्भर करता है, क्योंकि आर टी बराबर होता है R naught one plus alpha T. क्षेत्रफल पर प्रभाव पड़ता है, आर बराबर होता है होता है रोयल बाई ए, तो लेंथ पे प्रभाव पड़ा, ए जो हुआ एरिया पर पड़ा, तो इस पे पड़ता है। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा हो जाएगा बी सी जो है हमारे पास तापमान, मोटाई, लंबाई, इन सब पे प्रभाव पड़ता है, नहीं पड़ता है किस पे, तो वो है आकृति पर।
अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में 2022 के संशोधन के माध्यम से निम्नलिखित में से किस समुदाय को भारत सरकार द्वारा अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा कौन सा? तो नरीकोरबन समुदाय को दिया गया है, हट्टी समुदाय को दिया गया है और कड़ू कुरुबा समुदाय को दिया गया। आंसर हो जाएगा डी। भारतीय संविधान 2022 के संशोधन के माध्यम से नरीकोरबन समुदाय, हट्टी समुदाय एवं कुड़ू कुरुबा समुदाय को भारत सरकार द्वारा अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है। अगला है, दिए गए चार वर्षों में तीन किसी दृष्टि से एक समान है और एक असंगत है, उसका चयन कीजिए जो बाकी सभी से असंगत है। और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्योंकि 2004 जो है एक लीप वर्ष है, बाकी अन्य जो है एक साधारण वर्ष है। दिए गए पदों को संबंधित जोड़े के आधार पर अनुपस्थित पद का चयन करें। तो आर ए टी अट्ठारह हज़ार एक सौ बीस, तो जी ओ डी बराबर क्या होगा? तो यहाँ देखना है कि आर का क्या लिखें, अठारह, ए का होता है वो है एक लिखा हुआ, टी का होता है बीस, तो वो बीस लिखा हुआ है, यही डायरेक्ट लिखा हुआ है। तो जी का होगा कितना, तो वो होगा सात, ओ का होगा पंद्रह और डी का होगा चार। आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, एक निश्चित धन छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से छः वर्षों में नौ हज़ार रुपया हो जाता है, तो मूलधन क्या होगा? यहाँ पर ए जो है वो दिया हुआ है कितना, नौ हज़ार हो जा रहा है। पी हमको निकालना है, बाकी टी भी दिया हुआ है छः वर्ष, आर भी दिया हुआ है, आर कितना दिया हुआ है, आर दिया है दो सौ बटा तीन परसेंट दिया हुआ है। तो पी प्लस एस आई बराबर क्या होता है, ए होता है। तो पी प्लस पी इंटू दो सौ इंटू छः बटा तीन गुना सौ बराबर कितना हो जाएगा, नौ हज़ार। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो हमारे पास जो है वो आ जाएगा कितना, पी बराबर, तो पी बराबर आ जाएगा अट्ठारह सौ। यही हमारा आंसर हो जाएगा बी। ए, बी तथा सी एक काम क्रमशः बीस, तीस और साठ दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं यदि बी और सी द्वारा हर तीसरे दिन इसकी मदद की जाए। तो यहाँ पर जो है वो ए है, यहाँ पर बी है, यहाँ पर सी। कह रहा है बीस दिन, तीस दिन और साठ दिन में इन सब का एलसीएम लेंगे, हमारे पास आ जाएगा साठ, यानी टोटल जो हमारे पास कार्य है वो साठ हो गया। अब तीन दिन का कार्य जोड़ते हैं, तीन दिन का कार्य है, ये उस काम को कितना दिनों में पूरा करते हैं यदि बी और सी द्वारा हर तीसरे दिन उसकी मदद कर सकते हैं। तो तीन दिन के कार्य तो पहले तो ए इसका कितना हुआ, तीन इसकी क्षमता, इसकी दो इसके, तो ए जो करेगा वो कितना करेगा, नौ करेगा, तीन दिन किया, लेकिन उसमें साथ देने वाला बी और सी भी तीसरे दिन आता है, यानी एक दिन आता है, तो दो इसका भी क्षमता जुड़ जाएगा, एक इसका भी जुड़ जाएगा, यानी नौ दो ग्यारह एक बारह। तीन दिन में काम कितना होता है, बारह इकाई जो है वो काम हो जाता है। तो जब इसे हम टोटल देखेंगे बारह पचे साठ, यानी बारह गुना अगर हम पाँच करते हैं तो साठ आ जा रहा है, यानी पाँच दिन हमारा वो काम चलेगा पाँच बार, और एक बार में कितना हुआ तीन दिन, यानी पाँच या पंद्रह। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा हो जाएगा पंद्रह दिन। बारह इकाई जो है वो काम हुआ कितने दिन में, तीन दिन में, और बाकी टोटल है इकाई कितना साठ, तो बारह पचे साठ, यानी पाँच ऐसे चलेगा, और एक जो काम हुआ वो तीन दिन का हुआ, तो पाँच या पंद्रह, आंसर सी हो जाएगा। यदि प्रकाश एक सीधी रेखा में चलते चलते एक लघु किंतु स्थिर कोण से जुड़ जाए तो यह घटना क्या कहलाता है? आंसर हो जाएगा डी, ए और बी दोनों, विवर्तन और प्रकीर्णन। यदि एक सीधी रेखा में चलते चलते एक लघु किंतु स्थिर कोण से मुड़ जाए तो घटना विवर्तन एवं प्रकीर्णन कहलाता है। निम्नांकित चित्र मनुष्यों में दांतों के क्रमिक क्षय के विभिन्न चरणों को दर्शाता है। दांतों के क्षय से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से एक के अलावा अन्य सही भी सही है, गलत कथन को पहचानिए। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इसमें जीवाणु की कोई भूमिका नहीं होती है, यह विषाणु जनित होता है। आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। कह रहा है कि विकल्प में चित्रों से मनुष्यों में दांतों के क्षय के विभिन्न चरणों को दर्शाता है। दांतों के क्षय के विभिन्न चरणों में गलत कथन है कि इसमें जीवाणु की कोई भूमिका नहीं होती, यह विषाणु जनित होता है। समान रूप से दांतों के क्षय के कई कारण हैं कि मुंह में बचे हुए भोजन पर जीवाणु सक्रिय होता है, यानी ये विषाणु जनित नहीं जीवाणु जनित होता है। अम्ल इनेमल का मृदुकरण कर देता है जिसकी वजह से दांतों का क्षय होता है। अगर मुंह का पीएच मान जो होता है, पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से कम हो जाता है तो ये दांतों में क्षय का कारण बनता है। जीवाणु शर्कराओं को विघटन कर अम्लों का उत्पादन करता है। आंसर है बलबन की उपाधि किसने धारण की थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, उलूग खान। बलबन की उपाधि उलूग खान ने धारण की थी। बलबन का वास्तविक नाम बहाउद्दीन था, वह इल्तुतमिश का गुलाम था। तुर्कान ए चिहलगानी का विनाश बलबन ने किया था और बलबन ने लौह एवं रक्त की नीति पालन किया था। अगला प्रश्न कथन एवं निष्कर्ष का है। सभी कुत्ते जो है वो शेर है, ये हमारे पास हो गया कुत्ते है और ये हो गया शेर है। उसके बाद कह रहा है कोई भी हाथी शेर नहीं है, कोई भी हाथी शेर नहीं है, ये हाथी हो गया, ये हो गया था कुत्ते और ये जो हो गया वो क्या है शेर। अब कह रहा है कोई भी कुत्ता हाथी नहीं है, भी सही है। कोई भी शेर कुत्ता नहीं है, गलत है। कुछ हाथी कुत्ते हैं, ये भी गलत है। आंसर हो जाएगा डी, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। निम्नलिखित में कौन सा वेन आरेख नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंधों को सर्वोत्तम ढंग से दर्शाता है? बर्तन, चम्मच, स्टील की वस्तुएं। आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ये चम्मच हो जाएगा। चम्मच, सभी चम्मच जो क्या है वो बर्तन में आ जाता है और ये स्टील की वस्तु है। जो चम्मच है वो स्टील की वस्तु हो सकती है, कुछ कुछ नहीं भी, बर्तन भी कुछ स्टील के हो सकते हैं और नहीं भी। तो आंसर जो हमारे पास है वो है बी।
एक चुनाव में तीन प्रत्याशियों ने चुनाव लड़ा, पहला प्रत्याशी को 40 परसेंट और दूसरे को 36 परसेंट मत मिले। यदि मतों की कुल संख्या है छत्तीस हज़ार थी तो तीसरे प्रत्याशी को कितने मत मिले? तो 100 माइनस चालीस प्लस छत्तीस जो हो जाएगा वो तीसरे को मिला, यानी कितना? चौबीस परसेंट मिला। अब छत्तीस हज़ार जो है वो टोटल है, उसमें चौबीस परसेंट जो मिला है वो तीसरे को, तो हो जाएगा छियासी सौ चालीस मत। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। एक्स बराबर चार, वाई बराबर तीन और three x plus four y बराबर बारह के ग्राफों द्वारा निर्मित त्रिभुज की क्षेत्रफल वर्ग इकाई ज्ञात करना है। तो इसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर जो होता है वो half into x into y, यानी half into four into three बराबर कितना होगा, छः वर्ग इकाई होगा। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी। अगला है निम्नलिखित में कौन से बिंदु हमेशा लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित होते हैं, और इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, केवल सेकेंड, प्रकाशीय केंद्र। प्रकाशीय केंद्र ऑप्टिकल सेंटर वह बिंदु है जो हमेशा लेंस के मुख्य अक्ष पर स्थित रहता है। वायुमंडल में खुले घनत्व रो के किसी द्रव की सतह से नीचे गहराई एच पर दाब क्या होगा? तो वायुमंडल में खुले घनत्व रो की किसी द्रव की सतह के नीचे गहराई एच पर दाब जो होगा वो रो होगा, जी होगा, एच द्वारा वायुमंडलीय दाब से अधिक होगा। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। खुले वायुमंडल में घनत्व रो के किसी द्रव की सतह के नीचे एच गहराई पर जो होता है पी बराबर होता है rho into zero plus rho होगा, जी होगा और एच होगा। यहाँ रो जीरो जो है वायुमंडलीय दाब है। आंसर हमारे पास होता है वो है ए। वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए बैरोमीटर का प्रयोग होता है और पृथ्वी से ऊंचाई पर जाने पर वायु की सघनता के घटने के कारण ही वायुमंडलीय दाब का मान घट जाता है। वायुमंडलीय दाब के घटने से द्रव का जो क्वथनांक होता है ऊंचाई पर जाने से घट जाता है। जानकू जीवन के उत्सव के रूप में मनाई जाने वाली किस देश की एक अनूठी सांस्कृतिक प्रथा है? आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, नेपाल का। जानकू जीवन के उत्सव के रूप में मनाई जाने वाली नेपाल की एक अनूठी सांस्कृतिक प्रथा है। जानकू जीवन के उत्सव नेवारी समुदाय द्वारा किए जाने वाला एक उत्सव है जब एक पुरुष या महिला सतहत्तर साल उम्र के हो जाते हैं। नेपाल का कुछ प्रमुख त्यौहार है दसाई, तिहाड़, भाई टीका, कुकुर त्यौहार, बिस्का जतरा, बाजरा जोगनी यात्रा आदि। अगला है आकांक्षा नाम की एक लड़की की तस्वीर दिखाते हुए राजीव कहता है कि इसकी बेटी के पिता की पत्नी की माँ मेरी पत्नी की बेटी की माँ की सास है। राजीव के आकांक्षा से क्या संबंध है? आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, भाई हो जाएगा। कैसे हो जाएगा तो आइए देखते हैं। राजीव और आकांक्षा की बात चल रही है, उसमें कहा जा रहा है क्या, आकांक्षा के नाम की लड़की जो है, राजीव कहता है कि इसकी बेटी आकांक्षा की जो है वो हो जाएगा यहाँ पर बेटी के पिता, पिता क्या हो जाएगा पति, ये अगर पिता है तो ये दोनों क्या हो जाएगा पति पत्नी, पति पत्नी हो जाएगा।
अब उसके बाद कह रहा है कि पिता के पत्नी, पत्नी कौन हो जाएगी, आकांक्षा हो जाएगी। आकांक्षा की माँ, आकांक्षा की कोई होगी माँ होगी। वो कह रहा है कि राजीव के पत्नी, राजीव की कोई पत्नी है, उसकी बेटी की माँ, उसकी बेटी की माँ भी तो उसकी पत्नी हुई, और माँ की सास जो हुई वो क्या हुआ, राजीव की, राजीव की माँ हुई, और वो आकांक्षा की माँ भी है। तो आंसर हमारे पास हो जाएगा भाई का। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से वह आकृति चुने जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक के स्थान पे आएगी। इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। अगला है, यदि x के पावर फोर प्लस x के पावर माइनस फोर बराबर एक सौ चौरानवे, तो x greater than zero, तो x plus one by x का मान क्या होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न रहता है, ऐसा कई बार पूछा जाता है। तो आइए इसे सोल्व करते हैं। X के power four plus one by x के पावर फोर लिख देते हैं, क्योंकि ये माइनस फोर में है स्क्वायर में, plus two x square plus one by x square. यहाँ क्या कर दिए हैं और यहाँ पर एक सौ चौरानवे प्लस दो लिख देते हैं। ये गुना में अगर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर काट देंगे तो दो बचेगा। ये दो इधर भी जोड़े हैं और दो इधर भी जोड़े हैं। जब इस पूरे को देखते हैं तो ये इस फॉर्म में है x square plus one by x square के होल स्क्वायर में, क्योंकि इसे तोड़ेंगे तो यही आएगा। उसके बाद कितना हो जाएगा, ये एक सौ छियानवे हो जाएगा। आगे सोल्व करेंगे, स्क्वायर को इधर लेके चल जाएंगे, x square plus one by x square बराबर होगा ये चौदह, ये रूट में चला जाएगा, रूट एक सौ छियानवे बराबर चौदह। फिर इसे उसी प्रोसेस में करेंगे, x square plus one by x square और plus two x into one by x करते हैं, एक्स एक्स कट जाएगा तो दो आएगा, इधर चौदह प्लस दो लिख सकते हैं। ये x plus one by x के होल स्क्वायर बराबर सोलह, तो x plus one by x बराबर क्या हो जाएगा चार। आंसर हमारे पास जो आ जाएगा हो जाएगा चार। नेक्स्ट है, यदि बिंदु आई पर त्रिभुज ए बी सी का अंतः केंद्र हो और कोण बी बराबर सत्तर डिग्री, कोण सी बराबर पचास डिग्री हो, तो कोण बी आई सी का परिणाम क्या होगा। तो सबसे पहले तो एक हमें त्रिभुज बना लेते हैं। जब त्रिभुज बनाते हैं उसके बाद यहाँ ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, यहाँ सी हो जाएगा, और जो आई की बात कर रहा है वो ये है, ये हमारे पास आई है, और इसी को बी आई सी का परिमाण क्या है वो पूछ रहा है। कोण B sorry I B C बराबर कितना हो जाएगा सत्तर डिग्री बटा दो, यानी कितना हो जाएगा पैंतीस डिग्री। और कोण आई सी बी बराबर हो जाएगा पचास डिग्री बटा दो बराबर पच्चीस डिग्री। तो कोण बी आई सी बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस पैंतीस माइनस पच्चीस बराबर एक सौ बीस डिग्री। आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में द्विविस्थापन अभिक्रिया को पहचानिए और इसका जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा है? तो two K B R plus B L two, two K I plus B A B R two, ये जो हमारा है वो डबल डिस्प्लेसमेंट जो है वो अभिक्रिया है। तो आंसर हो जाएगा बी, तीसरा नंबर के द्विविस्थापन है अभिक्रिया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो हमारे पास हो रहा है विस्थापन अभिक्रिया में एक क्रियाशील धातु कम क्रियाशील धातु को विस्थापित कर यौगिक का निर्माण करता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में द्विविस्थापन अभिक्रिया को पहचानिए। तो इसमें से कौन है जो द्विविस्थापन अभिक्रिया है? आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी थर्ड के two K B R plus B A I two, two K I plus B A B R two, ये जो है वो दो विस्थापन अभिक्रिया है। निम्न में कौन सा तत्व प्रकृति में सर्वाधिक धात्विक है? आंसर हो जाएगा A B A. B A तत्व प्रकृति में सर्वाधिक धात्विक है। द्वितीय वर्ग में सर्वाधिक धात्विक तत्व जो है वो बेरियम है। और सर्वाधिक विद्युत धनात्मक तत्व जो होता है वो कौन होता है? तो वो होता है सीजियम होता है। पुट शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गोल्फ में किया जाता है। पुट शब्द का प्रयोग गोल्फ में किया जाता है। गोल्फ खेल का जन्मदाता जो है वो स्कॉटलैंड का है। और गोल्फ के गेंद का व्यास कभी-कभी पूछ लिया जाता है तो चार दशमलव एक सेंटीमीटर होता है। कई इससे ट्रॉफियाँ संबंधित है, Walker Cup, Ryder Cup, Prince of Wales Cup, President Cup, Eisenhower Cup. America के जो टाइगर वुड्स है वो प्रसिद्ध गोल्फ खिलाड़ी हैं। भारतीय गोल्फ में है जी मिल्खा सिंह, ज्योति रंधावा, अर्जुन अटवाल आदि। चलिए अब पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करिए और बताइए कि इसमें से प्रश्नवाचक के स्थान पर क्या आ सकता है। तो यहाँ पर देखते हैं अगर तेईस गुना तीन करते हैं तो क्या हो जाता है, उनहत्तर आ जाता है। इन सब गुना कर देते हैं। पाँच गुना सत्ताईस करते हैं एक सौ पैंतीस आता है। सात गुना इकतीस करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, दो सौ सत्रह। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी। दिए गए सीट को मोड़कर एक घन बनाया गया है। इस तरह निर्मित घन में निम्न में से कौन सा अक्षर समूह एक दूसरे के विपरीत फलक पर आएगा? तो यहाँ पर देखिए जो ई का विपरीत होगा वो ए होगा, सी के विपरीत बी होगा और एफ के विपरीत जो है वो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी। निम्नलिखित शब्दों को उस क्रम में व्यवस्थित करें जैसे वे अंग्रेजी शब्दकोश में आते हैं। तो आइए देखते हैं कि इसमें से कौन सा सही हो जाएगा। तो सबसे पहले होगा ये, दूसरा में ये होगा, तीसरा में ये, चौथा में ये होगा और पांचवा में जो हमारे पास होगा वो कौन होगा, रिसर्च। तो आंसर हो जाएगा बी। निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिए, बस इसे आप हल कर दीजिएगा बोर्ड मास के अनुसार। तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा सी, तैंतीस आएगा।
दो एक्स प्लस एक बराबर जीरो और तीन बाई माइनस नौ बराबर जीरो को आलेख ग्राफ किस बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, ये देखना है। तो सबसे पहले टू एक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो टू एक्स बराबर माइनस वन, एक्स बराबर माइनस वन बाई टू हो जाएगा। उसी तरह थ्री बाई माइनस नाइन बराबर जीरो, तो थ्री बाई बराबर हो जाएगा नाइन, बाई बराबर होगा नाइन बाई थ्री यानी थ्री। तो जो प्रतिच्छेद बिंदु है माइनस हाफ और तीन आ जाएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। निम्न में किनका इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास विन्यास one S two, two S two, two P six होता है? इसका छः दो आठ दो दस है, लेकिन दस सोडियम का जो होता है वो कितना होता है, ग्यारह होता है। अगर एक इलेक्ट्रॉन को त्याग करेगा तो प्लस में आ जाएगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी दस हो जाएगा। निम्न में से कौन युग्म समान समजातीय श्रेणी में होगा? आंसर हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा D, C H three C O C H three C two H five C O C H three. ये जो है वो समान समजातीय श्रेणी में पाए जाने वाले तत्व हैं। यह कीटोन वर्ग है। समान रूप से कीटोन वर्ग के तत्वों का भी क्रियाशील समूह जो होता है वो होता है सी डबल वन ओ होता है। किस ब्लाइंड क्रिकेटर को अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा बी, अजय कुमार रेड्डी को। ब्लाइंड क्रिकेटर अजय कुमार रेड्डी को अर्जुन अवार्ड 2023 में सम्मानित किया गया है। अजय कुमार रेड्डी भारतीय दृष्टिबाधित क्रिकेट टीम के कप्तान भी हैं और मोहम्मद शमी को भी क्रिकेट खेल में अर्जुन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया है। अब आइए देखते हैं उच्च समुच्चय का चयन कीजिए जिसमें मौजूद संख्याओं के बीच वही संबंध है जो निम्नलिखित समुच्चयों की संख्याओं के बीच है। और ये देखें दो छः बाईस, अगर दो प्लस छः करते हैं गुना तीन करते हैं माइनस दो, तो हमारे पास जो आता है वो बाईस आ जाता है। छः दूनी आठ, आठ तिया चौबीस माइनस दो बाईस हो जाएगा। उसी तरह चार तेरह सैंतालीस को करेंगे, चार प्लस तेरह तो हम क्या करेंगे जोड़ेंगे, उसे तीन से गुना करेंगे और उसे माइनस चार से, यानी ये शुरुआत वाला से किया है, ये भी शुरुआत है, प्लस घटा देना तो हमारे पास आ जा रहा है सैंतालीस। नेक्स्ट अगर देखते हैं नौ पाँच और तैंतीस में देखते हैं, नौ प्लस पाँच जो है हमारे पास क्या है वो हो गया गुना तीन कर देंगे, घटाएंगे किससे तो वो घटाएंगे इस नौ से, तो हमारे पास जो आंसर आ जाता है वो है तैंतीस। आंसर जो हो जाएगा वो होगा बी। छः जनवरी 2010 को सप्ताह का कौन सा दिन था? तो 6 जनवरी 2010 में कौन कौन सा हो जाएगा कि 2000 जो ये वर्ष होगा प्लस 9 वर्ष होगा और प्लस 6 दिन भी होगा, तभी तो हमारा 6 जनवरी 2010 का दिन होगा। अब 2000 वर्ष में विषम दिन जो हमारे पास है वो कितने आता है, तो वो जीरो आता है। और 9 वर्ष में विषम दिन कितना आएगा, सात प्लस ये हुआ और प्लस जो चार होगा वो क्या है, ये चार हो जाएगा, सात दो नौ नौ वर्ष ये हुआ, दो बीस अथी आएगा लीप वर्ष, तो कितना होगा ग्यारह बटा सात कर देंगे तो हमारे पास चार दिन जो है वो शेष होगा। ग्यारह हो गया टोटल नौ वर्ष के नौ तो विषम दिन होता है, प्लस दो इसमें लीप वर्ष आता है चार और आठ तो ग्यारह हो गया, सात चार ग्यारह बटा सात। अब छः दिन में जो होगा विषम दिन वो कितना होगा, वो छः ही होगा। अब छः जनवरी 2010 के विषम दिनों की संख्या कितना हुआ, चार तो था वो नौ वर्ष में, और छः दिन का छः चार दस बटा सात यानी कितना तीन दिन। और तीसरा दिन हम इस क्या कहते हैं, वो बुधवार को कहते हैं। तो आंसर जो हमारे पास आ जाएगा वो हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, एक प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकता है। यहाँ पर दो है, छः है, बारह है, बीस है, तीस है। यहाँ दो से चार क्या गया है, प्लस चार गया है, छः से बारह गया है, प्लस छः है, ये जो है प्लस आठ है, ये प्लस दस है। तो अब क्या जाएगा हमें ये देखना है। उससे पहले ये देखना है कि चार छः आठ दस अब होगा प्लस बारह, तो तीस प्लस बारह कितना हो जाएगा बत्तीस, तीस प्लस क्या हो जाएगा बारह, क्या होगा बयालीस, सॉरी बत्तीस नहीं बयालीस। तो आंसर हमारे पास आ जाएगा सी। अगला प्रश्न है कि एक हज़ार मीटर की रैखिक दौड़ में ए बी को पचास मीटर या पाँच सेकंड में हरा देता है। ए और बी की चाल मीटर सेकंड में के बीच कितना है? तो सबसे पहले हम बी की चाल निकाल लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर बी की चाल दिख रहा है। पचास मीटर से हराता है और वो कितने या पाँच सेकंड में, तो पाँच से भागा दे देंगे, दस मीटर पर सेकंड आ जाएगा। अब ए और बी की अगर हम देखते हैं तो ये है, अगर ये एक हज़ार मीटर के पूरा करता है दौड़ तो ये कितना करता है नौ सौ पचास मीटर ही, क्योंकि पचास मीटर से हार जाता है। ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा उन्नीस हो जाएगा। अब चाल की बात करते हैं तो चाल हो जाएगा ये बीस, इसका उन्नीस है, तभी तो वो आगे निकल जा रहा है। यहाँ से क्या हो रहा है, ये एक इकाई हो गया। उन्नीस इकाई का चाल है कितना, दस मीटर पर सेकंड। बी का जो चाल है उन्नीस है, वो कितना है दस मीटर पर सेकंड, जो कि हम बी की चाल निकाले हैं। तो एक इकाई बराबर कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा दस बटा उन्नीस मीटर पर सेकंड। तो अंतर भी हमारे पास जो आएगा वो दस बटा उन्नीस आएगा, आंसर हो जाएगा हमारे पास वो होगा बी। एक त्रिभुज के लिए परिकेंद्र उसकी एक भुजा पर स्थित है। त्रिभुज जो होगा वो क्या होगा, वो समकोण होता है। त्रिभुज जो होता है वो समकोण होता है। धातु का परमाणु जब आयन में परिवर्तित होता है, आंसर हो जाएगा ए, यह इलेक्ट्रॉन दान करता है और ऑक्सीकरण होता है। धातु का परमाणु जब आयन में परिवर्तित होता है तो यह इलेक्ट्रॉन दान करता है और इसका ऑक्सीकरण होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान लगभग कितना होता है? आंसर हो जाएगा ए, दस दशमलव चार होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का रासायनिक सूत्र क्या होता है? एम जी ओ एच का होल ट्वाइस होता है। इसका यौगिक पेंटासिड के रूप में किया जाता है।
अगला है, हाल ही में जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत का स्थान है और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ए सात है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान कितना है, तो 111 है। अब विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में जो है वो एक सौ इकसठवां है और वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में स्थान जो है वो एक सौ छब्बीसवां है। दिए गए विकल्पों में उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ सकता है। यहाँ पर देखिए एस से जो है वो डब्लू गया है वो प्लस चार है, डब्लू से जो बाई गया है प्लस दो है और बाई से अगर हम क्या करते हैं वो देखेंगे कि माइनस आठ यहाँ पर क्यू क्यू करते हैं तो माइनस आठ होता है। दो अगर हम क्यू के पहले चेक करते हैं, अगला भी देखते हैं पी से टी गया है वो क्या है प्लस चार, और टी से जो हमारे पास भी गया है वो प्लस दो, और भी से माइनस आठ करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा वो हो जाएगा वो एन होगा। यानी लास्ट में सबसे माइनस आठ आठ करना है, शुरुआत में है दो प्लस फोर और प्लस टू और लास्ट में माइनस आठ, आंसर जो हमारा निकल के आएगा वो होगा ए। निश्चित कूट भाषा में इस तरह को इतना के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, उसी कूट भाषा में क्लोज को किस रूप में किया जाएगा। तो हमारे पास है एफ जो है उसका कितना होता है वो छः होता है, उसमें तीन जोड़ेंगे तो कितना है नौ होगा। ई का कितना होता है पाँच होता है, उसमें तीन जोड़ेंगे तो ये होगा आठ, यानी सब में तीन तीन जोड़ा गया है तभी आया है। ए का हो गया है चार, एस का हो गया है उन्नीस होता है तो बाईस, टी का बीस होता है तो तेईस, ये लिखा गया है। उसी तरह अगर हम क्लोज को सी एल ओ एस ई को लिखते हैं, सी का होता है तीन और तीन जोड़ेंगे तो छः हो जाएगा, एल का होता है बारह, बारह में तीन जोड़ेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, ओ का होता है पंद्रह, तीन जोड़ेंगे तो क्या हुआ अठारह, एस का होता है उन्नीस, उन्नीस में तीन जोड़ेंगे तो बाईस, ई का होता है पाँच, तीन जोड़ेंगे तो आठ। आंसर जो हमारे पास आएगा वो हो जाएगा बी। नेक्स्ट है सात मित्र है A B C D E F और जी एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुँह करके बैठे हुए हैं, बी पंक्ति के मध्य में नहीं बैठा हुआ है, बी जो है वो पंक्ति के मध्य में नहीं बैठा हुआ है। ए बी के दाईं ओर दूसरे स्थान पे है, ए यहाँ पर बैठा हुआ है, डी एफ के बाईं ओर दूसरे स्थान पे है। यहाँ पर अगर जो है वो क्या है एफ हो जाएगा और डी एफ के बाईं ओर जो है बाईं ओर में बैठा हुआ है। यहाँ पर एक खाली है, यहाँ पर भी एक खाली है। अब उसके बाद कह रहा है कि जी एफ के बाईं ओर ठीक बगल में बैठा हुआ है, तो यहाँ हो जाएगा जी। सी जी के दाईं ओर दूसरे स्थान पे बैठा हुआ है, तो यहाँ पर हो जाएगा वो सी बैठा हुआ है। ई बी और ए के बीच में बैठा हुआ है, ई जो है बी और ए के बीच में बैठा हुआ है। तो पंक्ति में मध्य में कौन बैठा है, तो आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी। कौन बैठा है, तो वो बैठा हुआ है डी। नेक्स्ट है सोलह सेक स्क्वायर ए माइनस सोलह टेन स्क्वायर ए बराबर क्या हो जाएगा। तो सोलह अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो ये हो जाएगा sec square A minus tan square A बराबर सोलह गुना sec square A minus tan square A बराबर वन हो जाएगा सोलह, आंसर हो जाएगा सी।
निम्नांकित पाई चार्ट को दर्शाया गया है विभिन्न राज्यों की जनसंख्या के वितरण को। पाई चार्ट का अध्ययन कीजिए, उसके आधार पर पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। यदि दिए गए राज्यों की कुल जनसंख्या इतना है, यूपी में पुरुष महिला का अनुपात इतना है, तो वर्ष 2019 में यूपी में पुरुषों की संख्या कितनी है? यूपी में पुरुषों की संख्या बराबर हो जाएगा four four nine four zero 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 गुना इकतीस बटा तीस गुना तीन बटा पाँच। बस इसे सोल्व कीजिएगा तो ये हो जाएगा आठ लाख पैंतीस हज़ार आठ सौ चौरासी। आंसर हो जाएगा हमारे पास, वो हो जाएगा बी। निम्नलिखित में कौन से प्लास्टर ऑफ पेरिस के उपयोग नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा कि कांच, साबुन और कागज़ के विनिर्माण में जो है वो प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग नहीं है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला होता है C A S O four into two H two O होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग है टूटी हुई हड्डियों को सहारा देने के लिए लगाए जाने वाला प्लास्टर, खिलौना और सजावटी सामान, सतहों को चिकना करने में, अब वायु रोधन में सीलों में विनिर्माण के लिए होता है। इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, ए। निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आंसर हो जाएगा सी, रॉबर्ट कोच रक्त वर्ग का। रॉबर्ट कोच रक्त वर्ग समूह सम्मिलित नहीं है। रॉबर्ट कोच का संबंध सूक्ष्म जैविक से है। इनके द्वारा हैजा, एंथ्रेक्स एवं टीबी के जीवाणुओं का गहन अध्ययन किया गया है। हरगोविंद खुराना को है संश्लेषित जीन का मॉडल, वाटसन एवं क्रिक डीएनए का द्वि हेलिक्स मॉडल, ग्रेगर मेंडल के आनुवंशिकता के नियम, ये तीनों सही है। हाल ही में भारतीय नौसेना में युद्धपोत पर तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी? आंसर हो जाएगी बी, प्रेरणा देवस्थली। प्रेरणा देवस्थली भारतीय नौसेना में युद्धपोत पर तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी। और दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी जो है कैप्टन शिवा चौहान बनी। पुनीता अरोड़ा भारतीय सेना की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनी और पहली भारतीय नौसेना पायलट लेफ्टिनेंट शिवांगी सिंह बनी। और एयर मार्शल पद्मावती बंदोपाध्याय भारतीय वायुसेना की पहली महिला एयर मार्शल बनी। नेक्स्ट है, यदि ए को अर्थ है जोड़ना, बी का घटाना और गुना तथा भागा चिन्हों को परस्पर बदल दिया जाए तो निम्न व्यंजक का मान क्या होगा? जब इसे आप सोल्व कीजिएगा तो इसका आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ए, बावन हो जाएगा। चार अक्षर समूहों में दिए गए इनमें से तीन एक निश्चित प्रकार के समान है, जबकि एक अक्षर जो है असंगत है। असंगत अक्षर समूह का चयन करना है। टी से पी गया है माइनस फोर हो रहा है, पी से डब्लू गया है प्लस सात है, डब्लू से आर गया है माइनस पाँच है। अगर इसके देखते हैं एस से डी ये भी प्लस फोर है, डी से के प्लस सात है, के से एफ माइनस पाँच है, ये भी उसी सीरीज में है। लेकिन ई देखते हैं बी से एक्स गया है माइनस चार है, एक्स से ई गया है प्लस सात है, लेकिन ई से भी माइनस पाँच नहीं माइनस नाइन है। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा असंगत वो हो जाएगा कौन सा, तो वो हो जाएगा बी ही हो जाएगा। अगला है दिए गए अक्षर युग्म है, पहला अक्षर समूह एक निश्चित तर्क के आधार पर है, दूसरे अक्षर समूह से क्या संबंधित है देखना है। डब्लू क्यू एन जो है, डब्लू से अगर हम एक माइनस करते हैं तो भी आता है, क्यू से एक माइनस करेंगे तो पी आएगा, एन से एक माइनस करेंगे तो एम आएगा। उसी तरह J R E I Q D जो है वो माइनस एक माइनस एक माइनस एक करने से आता है। इनमें से कौन है जो उसी तरह है, तो टी से माइनस एक करेंगे एस होगा, जी से माइनस एक करेंगे तो एफ होगा, आई से माइनस एक करेंगे तो एच होगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी। अड़तालीस संख्याओं का औसत अड़तालीस है। यदि बाद में ज्ञात हुआ कि अड़तालीस को दो जगहों पर गलती से चौरासी समझ लिया गया है तो सही औसत कितना है? तो सही औसत जो हो जाएगा वो क्या है, अड़तालीस है। उसमें से दो जगह जो है वो चौरासी प्लस चौरासी समझ गया था, लेकिन होगा कितना, अड़तालीस माइनस अड़तालीस बटा कितना हो जाएगा, ये अड़तालीस, तो हो जाएगा अड़तालीस माइनस बहत्तर बटा अड़तालीस, यानी अड़तालीस माइनस तीन बटा दो, छियालीस दशमलव पाँच आंसर आएगा। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी। यकृत रोग हेपेटाइटिस बी का कारक है। आंसर हो जाएगा ए, एच बी वी वायरस। यकृत रोग हेपेटाइटिस बी का कारक एच बी वी वायरस है। हेपेटाइटिस के विषाणु छह प्रकार होते हैं, ए बी सी डी ई और जी। ए और ई किस्म के विषाणु पानी से पैदा होता है। ये विषाणु जो होता है वो थूक, खसार आदि के जरिए फैलता है। और अन्य किस्म का जो है बी सी डी तथा जी के वायरस रक्त के जरिए फैलता है। बी और सी किस्म के वायरस अधिक खतरनाक होते हैं। हेपेटाइटिस से जो मरने वालों की संख्या है एड्स से दस गुना अधिक है। चलिए अगला देखते हैं, पौधे के पोषण के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन जो है वो गलत है। आंसर हो जाएगा डी, जल द्वारा खनिजों और पोषक तत्वों का अवशोषण मंद होता है। पौधों का पोषण का संबंध में यह गलत है कि जल द्वारा खनिजों और पोषक तत्वों का अवशोषण मंद होता है। पौधे के जाइलम द्वारा जल एवं खनिज लवणों का पोषण होता है और पौधे के फ्लोएम द्वारा उत्पादित खाद्य पदार्थ को वितरण पादप के प्रत्येक भाग में होता है। जो भोजन पत्ती बनाता है उसको फ्लोएम के द्वारा सभी जगह वितरण होता है और जाइलम के द्वारा है जो जड़ से जल एवं खनिज लवणों का पोषण होता है। नेक्स्ट है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी से देखे जाने पर मानव गाल की कोशिकाओं की स्लाइड और प्याज के छिलके की स्लाइड के बीच दिखाई देने वाला मुख्य अंतर क्या है? आंसर हो जाएगा ए, प्याज के छिलके की कोशिकाओं में कोशिका भित्ति की उपस्थिति होती है। प्याज की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है और गाल की कोशिका झिल्ली फास्फोलिपिड की बनी होती है। 24 जनवरी 2024 के गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी जैव विविधता संरक्षण से संबंधित था? आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए, अरुणाचल प्रदेश की। अगला है, यदि दर्पण के निम्नांकित चित्र के अनुसार पीक्यू पर रखा जाए तो दर्पण में निर्मित सही प्रतिबिंब का चयन कीजिए। तो इसका सही प्रतिबिंब बनेगा वो हो जाएगा सी। एक कूट भाषा में पैरोट को इस तरह रूप में लिखा जाता है, उसी भाषा में कुक्कू को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो सबसे पहले यहाँ पर पैरोट लिख लीजिए, P A double R O T. अब यहाँ किया क्या गया है, पी को यहाँ लिखता है माइनस सात करके, वो क्या होगा, आई को। उसके बाद ए को लिखा यहाँ पर माइनस छः करके, तो वो हो जाएगा यू. उसी तरह आर को जो लिखा है वो कितने में लिखा है, माइनस पाँच करके, कितना होगा, एम। इसी तरह सीरीज चला है माइनस सात, माइनस छः, माइनस पाँच, माइनस चार, वो भी तिरछे तिरछे किया गया है माइनस तीन और माइनस दो तक। कुकू को भी करेंगे तो सी को अगर हम माइनस सात करते हैं, यहाँ पर होगा भी, यू को जो है माइनस छः करेंगे तो क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। इस तरह हमारे पास जो आंसर आएगा वो कौन आ जाएगा, तो हो जाएगा ऑप्शन कौन सा, ए। नेक्स्ट है, उस विकल्प की आकृति का चयन कीजिए जो दी गई आकृति में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आ करके पैटर्न को पूरा कर सकती है। सही आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा डी। आरोही क्रम में ली गई छह क्रमागत सम संख्याओं का औसत 107 है, तो अंतिम तीन संख्याओं का औसत क्या होगा? अंतिम तीन संख्या जो होगा वो कितना होगा, 107 प्लस एक होगा, 107 प्लस तीन होगा, क्योंकि वो सम संख्याओं को कह रहा है, 107 प्लस पाँच होगा तो हो जाएगा 108 प्लस 110 और प्लस 112। और तीनों संख्याओं का औसत को तीन से जोड़ के डिवाइड करेंगे, तीन से भाग दे देंगे तो 330 बटा तीन हो जाएगा, यानी 110 हो जाएगा। आंसर जो हो जाएगा बी। कोशिका के केंद्रक के अतिरिक्त निम्न में से किन दो कोशिकाओं को अपने डीएनए और राइबोसोम होते हैं? सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, लवक और माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका के केंद्रक के अतिरिक्त लवक और माइटोकॉन्ड्रिया दो कोशिकाओं को अपने डीएनए और राइबोसोम होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि पीत रक्त रस के कार्य नीचे दिए गए उस विकल्प का चयन करें जो पीत रस के कार्य से संबंधित नहीं है। इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, तो बी। इसमें प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम होता है जो प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है। पीत रस के कार्य से संबंधित ये नहीं है। पीत रस वसा के अणुओं को छोटे छोटे कणों में तोड़ देता है। इस प्रकार वसा को तोड़ने की प्रक्रिया को पायसीकरण कहलाता है। पीत जो होता है पीले रंग का क्षारीय द्रव होता है। इसका पीएच मान जो होता है वो कितना होता है, सात दशमलव सात होता है। यह कायम की चर्बी के जल के साथ मिलाकर इमल्सन बनाने में सहायता करता है। नेक्स्ट है, इथेनॉल मिश्रण कार्यक्रम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो वो हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। इसे 2023 में पेट्रोल के साथ 5% इथेनॉल मिश्रण के लक्ष्य के साथ लॉन्च किया गया था। सरकार ने 2025 तक पेट्रोल में 20% इथेनॉल मिलाने का लक्ष्य रखा है। ऊपर दिए गए विकल्पों में से कौन सही है, तो ये दोनों विकल्प सही है। अगला है, दिसंबर 2023 में प्रसिद्ध साहित्य सम्मान व्यास सम्मान किसे प्रदान किया गया है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, पुष्पा भारती को साहित्य का तैंतीसवां जो है वो व्यास सम्मान प्रदान किया गया है। पुष्पा भारती के उसके उनके जो है संस्मरण है वो कौन है, तो यादें यादें यादें, इसके लिए व्यास सम्मान दिया गया था। व्यास सम्मान पुरस्कार कब से दिया जा रहा है, उन्नीस सौ इक्यानवे से दिया जा रहा है। ये था एएलपी टेक्नीशियन के प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।